Good morning guys, welcome back to GK Tricks Adda. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खुश होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। तो बताइए, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ICAR यानी कि Indian Council of Agriculture and Research, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो बात की जाए ICAR की, Indian Council of Agriculture Research यानी कि ये गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका इस्टेब्लिश 16 जुलाई 1929 को किया गया था। और इसके हेडक्वार्टर की बात की जाए तो न्यू दिल्ली, यानी कि करेक्ट आंसर हो जाएगा न्यू दिल्ली। न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। और इसके प्रेसिडेंट जो रहते हैं वो मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर ही होते हैं। वैसे एट प्रेजेंट में हमारे minister of agriculture Narendra Singh Tomar ji हैं, यानी कि बात की जाए इनडायरेक्टली तो नरेंद्र सिंह तोमर जी इसके प्रेसिडेंट हुए। और ICAR के इंडिया में कुल 14 रिसर्च सेंटर्स हैं और इंस्टीट्यूट्स की बात की जाए तो 65 इंस्टीट्यूट्स हैं, जिसको हम आने वाले वीडियोस में एक एक करके डिस्कस करते जाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। तो बताइए, उज़्बेकिस्तान की राजधानी क्या है, यानी कि कैपिटल क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ताशकंद। ताशकंद ये उज़्बेकिस्तान की कैपिटल है। और इसकी करेंसी की बात की जाए तो, तो सोम इसकी करेंसी हो जाती है। और इसके प्रेसिडेंट है शौकियत मिर्जियो। ये रहा अपना उज़्बेकिस्तान। और बात करें मॉस्को, मॉस्को तो ये रशिया की राजधानी है। और सेंटियागो ये चिली की कैपिटल है। और दुशानबे ये ताजिकिस्तान की कैपिटल। और गाइस एग्ज़ाम में कंट्रीज़ की कैपिटल और करेंसी अक्सर पूछ ली जाती है, जिसको हम याद करते हुए चलेंगे। इसको हम कैसे याद रख सकते हैं? इसको हमें एक लाइन में याद रखना है। जैसे कि उज़्बेकिस्तान की कैपिटल है ताशकंद और करेंसी है सोम, तो हमें इसको एक लाइन में याद रखना है। और इसी तरह हम आगे रिवाइज करते करते चलेंगे तो एक समय पूरी कंट्रीज़ के कैपिटल और करेंसी हमें याद हो जाएंगी। तो आज से शुरुआत करते हैं। चलिए मेरे साथ बोलिए, Uzbekistan Tashkent som, Uzbekistan Tashkent som, Uzbekistan Tashkent som. ऐसे ही कम से कम 5 बार आप वीडियो को पॉज करके दोहरा सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, रशिया की कैपिटल है मॉस्को और करेंसी है रूबल। और चिली की है Santiago peso, Chile Santiago peso. Tajikistan Dushanbe somoni, Tajikistan Dushanbe somoni. Kazakhstan Astana tenge, Kazakhstan Astana tenge, Kazakhstan Astana tenge. इन्हें बस एक लाइन में याद रखना है। यानी किसी ने जब भी कंट्री का नाम लिया तो हमें याद आ जाना चाहिए उसकी कैपिटल और करेंसी एक लाइन में। जैसे किसी ने बोल दिया चिली, तो पट से याद आ जानी चाहिए Chile Santiago peso, Chile Santiago peso, यानी कुछ भी हम बताने के काबिल रह सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। तो बताइए, मूल कर्तव्यों का उल्लेख भारतीय संविधान में कब किया गया, यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज़ को कॉन्स्टिट्यूशन में कब मेंशन किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है 1976 में। फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1976, जब इंदिरा गांधी जी प्रधानमंत्री थी तब ये कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया गया था और इसी अमेंडमेंट के दौरान फंडामेंटल ड्यूटीज़ को जोड़ा गया था। उस टाइम पे टोटल 10 फंडामेंटल ड्यूटीज़ को जोड़ा गया था। और अभी टोटल बात की जाए तो टोटल फंडामेंटल ड्यूटीज़ 11 है। तो 11वीं जो फंडामेंटल ड्यूटी है वो एटी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2002 में ऐड की गई थी, जब हमारे भारत के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी थे। तो याद रखिए इन्हें। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। तो बताइए, जहांगीर की आत्मकथा का नाम क्या है, यानी कि बायोग्राफी। तो जहांगीर की आत्मकथा का नाम है तुजुक जहांगीरी। और बात की जाए जहांगीर, जहांगीर कौन था? तो ये अकबर बादशाह का बेटा था, जिसे हम अक्सर सलीम भी कहते हैं। और ये फोर्थ मुगल एम्पायर था, जिसने अकबर के बाद 1605 से 1627 तक के राज किया था। और इसके बाद आ गया था मुगल बादशाह शाहजहाँ, जिसने ताजमहल वगैरह बनाया था, हम सभी को याद है। और रही बात बाबरनामा, तो नाम से ही पता चलता है बाबर की बायोग्राफी है। और सिकंदर लोदी जो है वो गुलरुखी नाम से कविताएं लिखता था। तो एग्जाम में इन किताबों को भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है, तो इन्हें भी याद रखते चलिए। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। तो बताइए, विश्व थैलेसीमिया दिवस यानी कि वर्ल्ड थैलेसीमिया डे कब मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 8 मई को। थैलेसीमिया एक प्रकार के ब्लड डिसऑर्डर है जिसमें ब्लड में हेमोग्लोबिन कम होने लगता है। ये एक अनुवांशिक बीमारी है जो कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में चली जाती है। और वैसे बात की जाए 8 मई को ही, तो 8 मई को वर्ल्ड रेड क्रॉस डे भी मनाते हैं। और 25 अप्रैल को याद रखिए वर्ल्ड मलेरिया डे, और 24 मार्च को वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे, और 7 नवंबर को होता है national cancer awareness day, national cancer awareness day. और याद रखिए 4 फरवरी को होता है world cancer day, world cancer day 4 फरवरी को, और 7 नवंबर को नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे। ये दोनों का बीच का डिफरेंस याद रखिए। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। तो बताइए, दिल्ली के लाल किले का निर्माण किस शासक द्वारा करवाया गया था, यानी कि रेड फोर्ट ऑफ दिल्ली।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शाहजहाँ। मुगल बादशाह शाहजहाँ ने लाल किले का निर्माण करवाया था, दिल्ली के लाल किले का। सोलह में इस लाल किले का निर्माण करवाया गया था और इसके आर्किटेक्चर है उस्ताद अहमद लाहौरी। उस्ताद अहमद लाहौरी ये लाल किले के आर्किटेक्चर हैं और इसको 2007 में वर्ल्ड हेरिटेज का दर्जा भी मिला हुआ है, यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इसको शामिल किया गया। 15 अगस्त और 26 जनवरी के दिन भारत के प्रधानमंत्री यहीं पे फ्लैग होस्टिंग करते हैं और यहीं से भाषण देते हैं। और इस लाल किले के अंदर ही रंग महल और नौबत खाना भी मिल जाएगा और औरंगज़ेब द्वारा बनाई गई मोती मस्जिद भी इसी लाल किले में मौजूद है। और वैसे बात की जाए आगरा के लाल किले की, तो अकबर ने 1565 में बनाया था, पंद्रह में। और हम सभी को पता है शाहजहां ने और एक चीज़ बनाई है जो कि दुनिया के सात अजूबे में शामिल है, जो कि है ताजमहल, जिसको सोलह सौ तिरपन में बनाया गया था। और अकबर ने फतेहपुर सीकरी का बुलंद दरवाज़ा जो है वो बनाया था। और बात की जाए पृथ्वीराज चौहान की, तो किला राय पिठोरा फोर्ट, पिठोरा का किला जो बोलते हैं वो पृथ्वीराज चौहान जी ने बनाया था। और बाबर ने पानीपत में जो काबुली बाग मस्जिद है उसका निर्माण करवाया था। और दिल्ली के पास में जो संभल है वहाँ पे जामा मस्जिद है उसका भी निर्माण करवाया था। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। तो बताइए भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है, यानी कि नेशनल? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हॉकी। हॉकी भारत का नेशनल गेम है। हॉकी के गॉड कहे जाने वाले मेजर ध्यानचंद जी जो थे इसके मास्टर थे और इन्हीं के नाम पर जो पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार था उसे बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। और बात की जाए क्रिकेट की, तो ये क्रिकेट इंग्लैंड का नेशनल गेम है। और फुटबॉल जो है फ्रांस, इजराइल, इटली, पोलैंड, इन सब का फुटबॉल नेशनल गेम है। और कबड्डी हमारे पड़ोसी देश बांग्लादेश का नेशनल गेम है। और हॉकी जो है वो पाकिस्तान का भी नेशनल गेम है, ये भी याद रखना। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। तो बताइए दक्षिण अफ्रीका से महात्मा गांधी जी भारत कब लौटे थे, यानी कि पूरी तरह से भारत कब लौटे थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1915। तो 9 जनवरी 1915 के दिन महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से भारत लौटे थे। और महात्मा गांधी जी के भारत वापसी की याद में हम हर साल 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं। 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं। महात्मा गांधी जी अठारह सौ तिरानवे में इंडिया से साउथ अफ्रीका गए थे, जो कि 24 साल रहने के बाद 1915 में भारत वापस लौट आए थे। और 1901 में भी वो भारत कुछ दिन के लिए आए थे। तब कोलकाता में कांग्रेस अधिवेशन चल रहा था, तो उस समय उन्होंने कांग्रेस अधिवेशन में भाग भी लिया था। और गांधी जी इंडिया आने के बाद 1917 में बिहार के चंपारण गए थे और यहीं पर भारत ने पहली बार पहली बार चंपारण आंदोलन किया था 1917 में। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी यानी कि एक्टिव वोल्केनो कहाँ पर है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बैरन द्वीप यानी बैरन आइलैंड। यह अंडमान एंड निकोबार के अंडमान सी में एक छोटा सा आइलैंड है जहाँ पर एक्टिव वोल्केनो मौजूद है। और वैसे बात की जाए नारकोंडम द्वीप यानी नारकोंडम आइलैंड की, तो यहाँ पे डॉर्मेंट वोल्केनो प्रेजेंट है। डॉर्मेंट यानी कि इनएक्टिव वोल्केनो। स्वराज द्वीप और शहीद द्वीप और नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप, ये तीनों द्वीप भी अंडमान एंड निकोबार में प्रेजेंट हैं। स्वराज आइलैंड जो है उसका पुराना नाम हैवलॉक आइलैंड हुआ करता था और उसी तरह शहीद द्वीप का पुराना नाम नील आइलैंड हुआ करता था। नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप का नाम रॉस आइलैंड हुआ करता था, जो कि अभी रीनेम कर दिए गए हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। तो ये हमारा आज का आखिरी क्वेश्चन। तो बताइए दुनिया की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है, यानी कि हाईएस्ट माउंटेन पीक। तो दुनिया की सबसे ऊंची हम सभी को पता है अभी कि माउंट एवरेस्ट ये दुनिया की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है, जो कि नेपाल में प्रेजेंट है और नेपाल में इसको सागर माथा नाम से जाना जाता है। और ये माउंट एवरेस्ट 8848 मीटर ऊंची है और इस चोटी पर 29 मई 1953 के दिन एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नॉर्गे इन्होंने पहली बार चढ़ाई की थी, इसलिए हर साल 29 मई के दिन माउंट एवरेस्ट डे मनाया जाता है। बात की जाए माउंट एल्ब्रूस की, तो ये यूरोप कॉन्टिनेंट की सबसे ऊंची चोटी है और माउंट एकोनगुआ ये साउथ अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी है और माउंट विंसन मैसिफ ये अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी है। और उसी तरह अफ्रीका की जो है माउंट किलिमंजारो, ऑस्ट्रेलिया की माउंट कोजियोस्को और नॉर्थ अमेरिका की डेनिल नाम की चोटी सबसे ऊंची है। तो चलिए गाइस बढ़ते हमारे कल के होमवर्क क्वेश्चन की तरफ। तो गाइस ये फ्राइडे को पूछा गया था क्वेश्चन, जिसमें पूछे था, पूछा गया था आम का वैज्ञानिक नेम यानी कि Scientific name ऑफ मैंगो। तो आपको कमेंट करके बताना था, जिसमें आप किसी ने भी कमेंट नहीं किया। तो इसका करेक्ट आंसर है मैंगीफेरा इंडिका। मैंगीफेरा इंडिका मैंगो का Scientific name है। तो बढ़ते हमारे आज के होमवर्क क्वेश्चन की तरफ। ये रहा हमारा आज का होमवर्क क्वेश्चन। अगर आपको सही आंसर पता है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। तो मिलते हैं हम कल हमारी अगली वीडियोज़ में। अगर वीडियोज़ पसंद आया तो लाइक की बटन दबा दीजिए ताकि और आगे मेहनत करने की इंस्पिरेशन मिले, और अपना कमेंट ज़रूर करें। तो मिलते हैं कल हमारे अगले सेशन में। Till then keep learning and keep practicing. Thank you.